आप सभी का स्वागत है एक ब्रांड न्यू वीडियो में LearnIT के। आज हम Topic 3 लेंगे chapter 2 का, जो कि है SEXUAL REPRODUCTION IN FLOWERING PLANTS। Pollination क्या है ये? ये बेसिकली ट्रांसफर है pollen grains का एक anther से दूसरे stigma की तरफ एक फ्लावर के अंदर। Pollination दो तरीके से होता है, एक को बोलते हैं SELFPOLLINATION और एक को बोलते हैं CROSSPOLLINATION। SELFPOLLINATION का नाम से ही पता पड़ता है, सेल्फ मतलब खुद में। अगर pollen grains का ट्रांसफर होता है anther से stigma, या तो सेम फ्लावर्स के अंदर स्पीशीज के अंदर, या different flower but same plant में होना चाहिए, इस काइंड के अगर pollination होती है तो उसको बोलते हैं SELFPOLLINATION। और यहाँ पर सभी जेनेटिकली सिमिलर होते हैं, दिखने में भी वगैरह वगैरह। लास्ट में बात करते हैं तो SELFPOLLINATION के भी टाइप्स हैं। तो पहला होता है autogamy और दूसरा होता है geitonogamy। डायग्राम के अंदर रिप्रेजेंटेशन आपको आसानी से मिलेगा। दो फ्लावर्स के बीच में जो ट्रांसफर हो रहा है पोलिनेटर के थ्रू, मतलब एजेंट के थ्रू pollen grains का, इस काइंड को बोलते हैं pollination। अगर सेम सेम में होता है तो सेल्फ, अलग में होता है तो CROSSPOLLINATION। तो अब हम बात करते हैं पहले टॉपिक के बारे में जिसको बोलते हैं autogamy। होता क्या है, ये ट्रांसफर है pollen grains का एक anther से दूसरे stigma की तरफ, सेम फ्लावर होना चाहिए बस। इसके कुछ अडेप्टेशन है। पहला है कैस्मोगेमस, सेकंड है क्लेस्टोगेमस, थर्ड है बड pollination। ये तीन तरीके से क्या करता है, autogamy कर सकता है। अगर पूरा का पूरा फ्लावर एक्सपोज होता है मैच्योर anther और stigma को पॉलिनेटिंग एजेंट को डायरेक्टली दिखा देता है तो pollination आसानी से आसपास में ही हो जाता है। तो पहला है कैस्मोगेमस। सेकंड आता है कैलिस्टोगेमी। इसके अंदर फ्लावर खुलता ही नहीं है कभी, हमेशा क्लोज्ड रहता है, तो इनके पास कोई अल्टरनेटिव ही नहीं बचता कि वो दूसरा pollination कर सके, तो इन्हें ज़बरदस्ती सेल्फ पॉलिनेट ही करना पड़ता है। एग्जाम्पल दे रखे हैं वहाँ पर पीसीएम, लेथरस, कॉमेलिना एटसेट्रा। लास्ट में आता है autogamy का third part which is known as bud pollination। इसमें क्या होता है, anther और stigma बाइसेक्सुअल फ्लावर्स में मैच्योर पहले ही हो जाते हैं, इसके कारण फर्टिलाइजेशन उनका पहले ही चालू हो जाता है, बड ओपन होने से पहले, मतलब फ्लावर खिलने से पहले ही उनका pollination पूरा कंप्लीट हो जाता है। इस टाइप के जो pollination है जिसको बोलते हैं SELFPOLLINATION, वो हमें पी प्लांट और वीट प्लांट में देखने के लिए आसानी से मिल जाते हैं। जो सेकंड पार्ट होता है autogamy का, मतलब हमने जो pollination को डिवाइड किया था SELFPOLLINATION को दो पार्ट में, autogamy और geitonogamy। तो अब geitonogamy में है क्या, ये भी ट्रांसफर ऑफ pollen grains ही है, एक anther से दूसरे के stigma पे। बट यहाँ पर ये डिफरेंस हो जाता है कि फ्लावर और stigma, मतलब फ्लावर के anther से निकला हुआ pollen grains दूसरे के stigma पे जा सकता है, पर वो होना क्या चाहिए, या तो खुद के ही प्लांट के अंदर सेम फ्लावर पे जाए या दूसरे फ्लावर के पार्ट पे जाए, पर वो जेनेटिकली सिमिलर होना चाहिए, मतलब एक ही स्पीशी के आसपास का होना चाहिए, तभी pollination की प्रोसेस हो सकती है। बात करते हैं हम दो चीज़ों के बारे में, एक होता है एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस SELFPOLLINATION के लिए। तो एडवांटेजेस को लेते हैं तो यहाँ पर हमें बिल्कुल प्योर रेस देखने को मिलती है, मतलब यहाँ पर कुछ भी क्रॉस नहीं हो रहा है, मतलब एक ऑर्गेनिज्म दूसरा ऑर्गेनिज्म, मतलब एक प्लांट और दूसरे प्लांट का कोई कॉम्बिनेशन देखने को नहीं मिलता, तो यहाँ पर जो भी है वो प्योर जीन मिलता है। सेकंड बात करते हैं तो यहाँ पर plants large number of pollen grains germinate करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मतलब प्रोड्यूस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, थोड़े में ही भी काम चल जाता है। सीड प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा होता है। और SELFPOLLINATION से एक चीज़ ये हो जाती है कि कोई भी गलत या ख़राब रिसेसिव कैरेक्टर्स हैं, ख़राब कैरेक्टर्स हैं किसी भी प्लांट के, तो वो आसानी से हट जाते हैं। बट कुछ डिसएडवांटेजेस भी मिलते हैं हमको SELFPOLLINATION के। पहला तो ये अलग-अलग टाइप के अडेप्टेबिलिटी नहीं दिखा सकते, मतलब एनवायरनमेंट चेंज को ये आसानी से झेल नहीं सकते, और अगर एनवायरनमेंट चेंज हो जाता है तो यहाँ पर इनकी अडेप्टेबिलिटी और इनका जो चेंजेस होना चाहिए बॉडी के अंदर प्लांट की, वो देखने को नहीं मिलते हैं। और क्योंकि यहाँ पर अल्टीमेटली वाइटलिटी डिक्रीज होती है सेल्फ पॉलिनेटिंग में, तो ये अल्टीमेटली क्या हो जाते हैं, डीजनरेशन हो जाता है इनका, या ये अल्टीमेटली डीजनरेट हो जाते हैं। तो अब हम बात करते हैं CROSSPOLLINATION के बारे में। तो CROSSPOLLINATION जस्ट अपोजिट है SELFPOLLINATION का। इसमें क्या होता है, pollen grains anther से एक फ्लावर के stigma पे जाते हैं डिफरेंट फ्लावर के। ये डिफरेंट फ्लावर दूसरी स्पीशी का भी हो सकता है, दूसरे प्लांट का भी हो सकता है। तो इस काइंड को बोलते हैं हम CROSSPOLLINATION. इसको एक और नाम से जानते हैं हम, जिसको बोलते हैं एलोगेमी। अब इसमें कुछ टाइप्स होते हैं, तो पहले के बारे में बता देता हूँ, जिसको बोलते हैं जीनोगेमी। अब जीनोगेमी है क्या? इसके अंदर pollination होता है टू फ्लावर्स के बीच में, जो जेनेटिकली और इकोलॉजिकली डिफरेंट होते हैं, मतलब उनका जीन्स भी अलग होता है और वो रहते भी अलग-अलग जगह हैं, इकोलॉजिकल डिफरेंसेस भी होता है उनमें। अगर इनके बीच में pollination हो जाता है तो इस टाइप को बोलते हैं जीनोगेमी टाइप ऑफ pollination. अब बात करते हैं कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में CROSSPOLLINATION के। तो पहली बात करेंगे एडवांटेजेस की। अब इसके अंदर जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन आने के कारण यहाँ पर ऑफस्प्रिंग के अंदर वेरिएशन आ जाते हैं। अब आप बोलेंगे कि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन है क्या? जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन का मतलब आप अगर दौड़ते हो तो जेनेटिक रिकम्बाइन, विच मीन्स यहाँ पर क्योंकि दो स्पीशी हैं, दो फ्लावर है, डिफरेंट काइंड के होते हैं CROSSPOLLINATION में, तो यहाँ पर चांसेस होता है कि दोनों के जो जीन्स होते हैं, जेनेटिक्स होते हैं, वो आगे जाके कंबाइन होंगे और यहाँ पर कुछ नया ऑफस्प्रिंग देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट बात करते हैं तो इसके अंदर क्योंकि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन इंट्रोड्यूस हो जाता है तो ऑफस्प्रिंग के अंदर जो अडेप्टिव कैपेबिलिटी होती है, मतलब एक पेरेंट और दूसरे पेरेंट के अंदर दोनों अलग जगह के थे, अलग कैटेगरी के थे, तो यहाँ पर चांसेस होते हैं कि जो ऑफस्प्रिंग होगा उसके अंदर अडेप्टेशन की कैटेगरी बहुत वाइड होगी और वो दोनों तरफ की जगहों पे अडेप्ट आसानी से हो सकता है। लास्ट बात करते हैं तो यहाँ पर कोई भी डिफेक्टिव अगर कैरेक्टर होता है या कोई ऐसा जीन है जो रिसेसिव है, वो आसानी से एलिमिनेट हो जाता है, बाहर चले जाता है और उसकी जगह कोई नया कैरेक्टर ऐड ऑन हो जाता है। कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं CROSSPOLLINATION के एडवांटेजेस के साथ में, जैसे कि इस प्लांट को बहुत सारे pollen grains को डेवलप करना पड़ता है या प्रोड्यूस करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि इसे एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र होना पड़ता है और चांसेस हो कि फर्टिलाइजेशन हो जाएगा या नहीं होगा, ये डिपेंड करता है पोलिनेटिंग एजेंट पे। तो यहाँ पर एक ही डिसएडवांटेजेस मेन ये है कि इसे बहुत सारे pollen grains बनाने पड़ते हैं और यहाँ पर एक्सटर्नल एजेंसी का रिक्वायरमेंट होता है, मतलब एक्सटर्नल पोलिनेटर का रिक्वायरमेंट होता है। और एक और डिसएडवांटेजेस ये है कि इस CROSPOLLINATION के बीच में शायद कुछ गुड कैरेक्टर्स किसी एक पेरेंट के यहाँ पर स्पॉइल्ड हो सकते हैं या ख़राब हो सकते हैं। वो डोमिनेटिंग और रिसेसिव का जो फंडा लगेगा वो यहाँ पर वर्क करता है जब भी हम किसकी दो अलग स्पीशीज़ के ऑर्गेनिज्म के बीच में pollination कराते हैं, CROSPOLLINATION कराते हैं या फर्टिलाइजेशन कराते हैं। अब हम बात करेंगे बहुत सारे पोलिनेटिंग एजेंट्स की थी कि एक जगह से दूसरे के ट्रांसफरिंग कैसे होता है pollen grains का। तो सबसे पहले बात करते हैं एनिमोफिली के बारे में, जिसको हम एक और नाम से जानते हैं विंड pollination. इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। इसमें pollen grains बहुत ही लाइट होता है, या तो इनके अंदर एयर सैक होते हैं या थैलियाँ होती हैं, या इनके अंदर विंग्स हो सकते हैं, जिसके कारण ये एक जगह से दूसरे जगह उड़ के भी जा सकते हैं या ट्रांसफ़र हो सकते हैं। ये बहुत ही छोटे होते हैं इसलिए भी ट्रांसफ़र हो जाते हैं विंड के अंदर, और ये कलरलेस और ओडरलेस होते हैं। नेक्स्ट है pollen grains हमेशा ड्राई रहते हैं इनके अंदर। Anther की जो फिलामेंट होती है वो लॉन्ग होती है और बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में होती है। stigma जो होता है बहुत स्टिकी होता है, इसलिए भी ये आसानी से किसी दूसरी चीज़ों को कैच कर सकते हैं। एग्जाम्पल लें अगर तो mulberry, date palm, grass, coconut etcetera आप इसके अंदर गिन सकते हैं। नेक्स्ट जो पोलिनेटिंग एजेंट है उसको बोलते हैं हम हाइड्रोफिली, जिसका नाम एक और जानते हैं हम, जिसको बोला जाता है वाटर pollination. इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। यहाँ पर फ्लावर्स स्मॉल होते हैं, बेसिकली कलरलेस, ऑर्डरलेस और नेक्टरलेस होता है, उसके अंदर कोई नेक्टर नहीं होता, कोई एसेंस नहीं होता। stigma लॉन्ग होते हैं, स्टिकी होते हैं और अनवेटेबल होते हैं, उनको गीला नहीं किया जा सकता। वहीं पे अगर इसको और डिवाइड करें तो हाइड्रोफिली को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, यानी वाटर pollination को दो पार्ट में डिवाइड किया जाएगा। एक को बोलते हैं एपी हाइड्रोफिली, जिसके अंदर सरफेस ऑफ वाटर पे pollination की प्रोसेस होती है, और सेकंड होता है हाइपोहाइड्रोफिली, इसमें पानी के अंदर pollination की प्रोसेस होती है। तो एक एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पर हम। उसके पहले एक चीज़ पढ़ते हैं कि यहाँ पर pollen grains के आसपास जो एक्साइन की वॉल है वो होती ही नहीं है।
और जितने भी pollen grains होते हैं वो इलोंगेटेड शेप के होते हैं, मतलब लंबे शेप के होते हैं। एक एग्जाम्पल लेते हैं हम एपीहाइड्रोफिली का, जिसके अंदर हम प्लांट लेंगे वेलिसनेरिया का, जो कि एक डायोशियस प्लांट है। डायग्राम के अंदर आप आसानी से देख सकते हैं कि मेल प्लांट बहुत सारे नंबर में मेल फ्लावर के अंदर से pollen grains को फॉर्म करता है और pollen grains अल्टीमेटली क्या करते हैं, सरफेस पे आ जाते हैं। फीमेल के अंदर एक कैटेगरी होती है जिसमें वो फ्लावर कहाँ पर प्रोड्यूस करती है, सरफेस के ऊपर, मतलब पानी के सरफेस के ऊपर। जैसे ही वो पानी के सरफेस के ऊपर फ्लावर को ब्लूम करती है, pollen grains आके किस पे लग जाते हैं, फ्लावर पे लग जाते हैं। अब फ्लावर पे जैसे ही pollination की प्रोसेस हो जाती है तो फ्लावर वापस से अंदर खींच लिए जाते हैं पानी के अंदर और यहाँ पर पूरी pollination की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। अब हम बात करते हैं एक टॉपिक के बारे में जिसको बोलते हैं एंटोमोफिली। ये भी एक टाइप का इंसेक्ट pollination ही है या pollination की एक पार्ट ही है एजेंट्स का। इसमें फ्लावर्स की बात करते हैं तो फ्लावर्स बड़े बड़े ही कलर्ड होते हैं और अगर बीज की बात करें तो वो ब्लू, पर्पल, वॉयलेट और येलो कलर की तरफ अट्रैक्ट होती है। और वहाँ पर बटरफ्लाई या मक्खियों की बात करें, वास्प की बात करें तो यहाँ पर वो रेडिश फ्लावर की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड होती है। अब फ्लावरों के अंदर कुछ चीज़ें होती है जैसे कि अरोमा होता है, स्मेल होती है, उनका कुछ एक अलग सेंट होता है जिसके कारण जो इंसेक्ट्स हैं वो अट्रैक्ट होते हैं इसके थ्रू। नेक्स्ट बात करते हैं, जो भी इंसेक्ट इस पे विजिट करता है उसके अंदर दो चीज़ मिलती है उसको खाने के लिए, नेक्टर मिलता है या तो पोलन मिलता है। pollen grains हमेशा पोलन किट के थ्रू स्टिकी हो जाते हैं, इसीलिए वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो stigma पे आसानी से अटैच हो जाते हैं। अब बात करते हैं हम ऐसा pollination जिसमें बर्ड्स की रिक्वायरमेंट होती है, इसको बोलते हैं ऑर्निथोफिली। ये बहुत कॉमन होता है कोरल ट्रीज, बॉटल ब्रश और सिल्क कॉटन ट्रीज के अंदर। इसके अंदर जिनकी चोंच बहुत लंबी होती है ऐसे छोटे से एनिमल्स या छोटे से बर्ड्स वो इसको आसानी से कर सकते हैं। और एग्जाम्पल है सनबर्ड, हमिंग बर्ड, बुलबुल, पैरट एटसेट्रा। यहाँ पर जो ऑर्निथोफिलस फ्लावर होता है वो बहुत ही लार्ज होता है, स्ट्रॉन्ग होता है और उसके अंदर नेक्टर बहुत ही ज़्यादा पार्ट में होता है और उसमें खाने का पार्ट जिसको बोलते हैं एडिबल पार्ट बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण बर्ड्स इसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं कुछ फ्लावर्स का, तो बॉम्बेक्स, अगावे, बुटिया और बिग्नोनिया, ये एग्जाम्पल्स हैं इसके ऑर्निथोफिली के। ऐसे बहुत सारे पॉलिनेटिंग एजेंट और भी है जैसे चमगादड़, स्नेल की बात करें तो एटसेट्रा, पर कुछ इंपॉर्टेंट थे जिसको मैंने अभी हाल डिस्क्राइब करा था। अब बात करते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ pollination, क्या महत्व है इस pollination का। तो यहाँ पर पहला पॉइंट है कि pollination इसलिए रिक्वायर होता है क्योंकि फर्टिलाइजेशन और प्रोडक्शन ऑफ सीड बिना pollination के नहीं हो सकता एक प्लांट के अंदर।
सेकेंड बात करें तो ग्रोथ ऑफ ovary भी डिपेंड किस पे करती है, pollination पे करती है। और अगर हम देखें कि जो रिजल्ट मिलता है हाइब्रिड सीड्स का, वो भी किसके कारण बन सकता है, सिर्फ pollination होगा तो फर्टिलाइजेशन होगा और अल्टीमेटली हमें फ्रूट्स मिलेंगे और सीड्स मिलेंगे। अगर फ्रूट्स और सीड्स की बात करें तो आगे जाके वो हमें क्या देते हैं, ये प्रोवाइड करते हैं हमें सोर्स ऑफ न्यूट्रिशन, जो कि हम आसानी से क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं किसी भी चीज़ से। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे दूसरे स्टूडेंट्स के साथ में शेयर करें और हाँ, हमारे LearnIT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।